हाँ जी, तो क्या हाल है दोस्तों। सबसे पहले ना दो नोटिफिकेशंस हैं। पहली ये कि मेरा गला बैठा हुआ है, वायरल फैला हुआ है, अपना ख्याल रखो, मेरी इस वीडियो में इतनी ही आवाज़ निकलेगी तो आज थोड़ा एडजस्ट कर लेना। दूसरी चीज़ ये कि कल हमने इस चैनल के ऊपर लाइव स्ट्रीम रखा था जिसके अंदर पेंडिंग गिव अवेज सारे क्लियर कर दिए थे, सारे विनर्स निकल के आ गए थे। तो अगर आप एक विनर हो, आपको नहीं पता कि आपका नाम सिलेक्ट हुआ है कि नहीं, तो हमारी कम्युनिटी पोस्ट पे जाके देख लेना, वहाँ पे मैंने सारे विनर्स के नाम वहाँ पे लिख दिए हैं। अब चलते हैं सीधा आप इस वीडियो के कंटेंट में। तो बेसिकली मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो डाला था, ये वाला, जिसके अंदर मैंने बताया था कि मैकबुक जो है मैंने कितने सस्ते में ले लिया था और उस सस्ते होने के कारण या जो इसका discount का एक मेजर रीज़न था जो मैंने GST claim बैक लिया। अब काफ़ी सारे लोग उस वीडियो को देखने के बाद बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि भाई ये जीएसटी का क्लेम क्लेम कैसे लिया जाता है, Business Account का क्या सीन रहता है और यहाँ पे अगर उस जीएसटी को हम पे कर रहे हैं तो वो discount कैसे हो गया। तो इस वीडियो के अंदर मैं पूरा का पूरा Tutorial के साथ साथ आपको पूरी बैकग्राउंड प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप उस जीएसटी के अमाउंट को एक तरीके से अपना discount कंसिडर कर सकते हो। और चलते हैं फिर वीडियो के आगे, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करता हूं। मेरा नाम है चंदन, आप देख रहे हैं sarcastic Sindhi. Let's get started. तो Tutorial स्टार्ट करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इस चीज़ को पूरा प्रोसेस करने के लिए आपके पास एक बिजनेस होना चाहिए। बिजनेस का मतलब यहाँ पे जीएसटी नंबर है। आपके पास एक ऐसा बिजनेस, ऐसी फर्म होनी चाहिए जिसके पास अपनी एक जीएसटी नंबर हो। अब गवर्नमेंट की तरफ से जो जीएसटी नंबर है वो दो तरीके से क्लासिफाइड है, एक है कॉम्पोजिशन स्कीम और एक है रेगुलर स्कीम। अब जो कॉम्पोजिशन स्कीम वाला जो जीएसटी नंबर होगा वो यहाँ पे इनवैलिड माना जाएगा, या कह सकते हो आप उनको ये पूरा प्रोसेस करने का कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, वर्सेस रेगुलर वाले जीएसटी नंबर के जिनको पूरा पूरा अथॉरिटी होती है कि वो इंटरस्टेट गुड्स भी भेज पाएँ और साथ में टैक्स भी इनपुट क्रेडिट ले पाएँ। बेसिकली अब सीधा चलते हैं Tutorial के ऊपर। आप यहाँ स्टार्ट करने से पहले एक बार वेरीफाई कर लेना, आपके पास नहीं हो तो आपके किसी फ्रेंड या किसी फैमिली मेम्बर का दूसरे का जीएसटी नंबर हो तो वो भी चल सकता है, लेकिन उनको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। उनको पहले पूरा समझा देना कि आप क्या करने वाले हो और बेसिकली किसी और के जीएसटी नंबर से ये काम मत करना, जिससे भी करो बात करके ही करना। तो अब चलते हैं Tutorial की तरफ। मैं यहाँ पे सबसे पहले अपनी जो स्क्रीन है वो छोटी कर देता हूँ, आपको लेके चलता हूँ अपने monitor पे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, हम इस चैनल के ऊपर ना हंड्रेड के पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं दिवाली से पहले। टारगेट काफ़ी बड़ा है और ग्रोथ थोड़ी सी स्लो है, तो अगर आप इस चैनल पे आते रहते हो, कंटेंट पसंद हो तो एक Subscribe का बटन प्लीज़ दबा देना यार, शायद हमारी दिवाली अच्छी बन जाए। सबसे पहले आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा जो मैंने यहाँ पे टाइप किया हुआ है, तो सिंपली आप इसको एंटर कर दो या उस लिंक पे चले जाओ। उसके बाद आपके पास कुछ ऐसा amazon business का पेज आ जाएगा। यहाँ पे हमको करना है रजिस्टर नाउ, और बेसिकली हमको अपने बिजनेस को amazon के ऊपर रजिस्टर करना है in order to get all the benefits. तो यहाँ पे आप कोई भी अपनी ईमेल डाल दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं यहाँ पे अपनी ईमेल डाल देता हूँ।
बस ये मेक श्योर कर लेना कि वो ईमेल ऑलरेडी पहले से amazon पे रजिस्टर्ड ना हो। अगर हो तो भी उसका एक प्रोविज़न है, लेकिन आप एक नई बना लेना, वो ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे अपना नाम डाल दो, मैं यहाँ डाल देता हूँ नाम। यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड एक नया क्रिएट कर लेता हूँ और यहाँ पे एक बार री एंटर करके नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप पे जाने के बाद हमारी जो ईमेल आईडी है उसके ऊपर एक ऐसा ईमेल आएगा जो लिखा हुआ कि आप अपना ये amazon का अकाउंट है उसको वेरीफाई कर लो। तो मैं यहाँ से ये ओटीपी जो है वो डाल देता हूँ। यहाँ पे कर लो क्रिएट योर amazon अकाउंट। अब यहाँ पे अपना बिजनेस फ़ोन के अंदर अपना एक फ़ोन नंबर डाल देना जिस पे आप अवेलेबल हो कोई भी चीज़ के लिए, अगर amazon की तरफ से कोई कॉल आता है तो। अब बिजनेस टाइप यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपकी जो फर्म है वो किस तरीके की है, सोल प्रोप्राइटरशिप है, पार्टनरशिप है, पब्लिक लिमिटेड कंपनी है या फिर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। तो मेरी है सोल प्रोप्राइटरशिप। मैं आपको सिर्फ एग्जांपल करके दिखा रहा हूँ, मेरा ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है तो मैं पूरे एंड तक प्रोसेस में नहीं जा सकता हूँ यहाँ पे। तो इसके बाद यहाँ पे मांग रहा है कि ये बिजनेस लाइसेंस टाइप में हमको जी एस टेन या गुड्स एंड सर्विस नंबर यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अगर हमको सारा का सारा जो discount है वो अपने अकाउंट में चाहिए तो। इसके बाद यहाँ पे अपना जी एस टी नंबर डाल दो, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो आप जैसे यहाँ पे अपना जीएसटी नंबर डाल के यहाँ पे वैलिडेट क्लिक कर दोगे तो नीचे जितनी भी आपको सारे फील्ड्स दिख रहे हैं, जैसे कि business name, address line, pin code, city, state, ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली फिल होके आ जाएंगी। और सिर्फ आपको वेरीफाई करना है कि हाँ भाई मेरा जो जीएसटी नंबर है वो उसकी सारी डिटेल्स यही है, और सिंपली आप कर दो इसमें सबमिट। बहुत सिंपल है, कुछ भी नहीं। इसके बाद सिंपली आपके पास आ जाएगा कि amazon आपका अकाउंट वेरीफाई कर रहा है। और मैं आपको ये बता दूँ कि सेल्स पीरियड में अगर आप इस चीज़ का बेनिफिट उठाना चाह रहे हो तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि इस प्रोसेस को पहले ही करके रख लो, क्योंकि सेल्स पीरियड में अगर इंस्टेंट बाइंग करने के टाइम पे आप इस तरीके का अकाउंट बनाते हो तो उस टाइम पे सारे बेनिफिट्स या सारे डिस्काउंट्स जो चल रहे होते हैं बिजनेस वाले अकाउंट्स के अंदर वो आपको इंस्टेंटली नहीं मिलते हैं। इसके लिए बेसिकली ये तीन से चार दिन कंपनी लेती है कि उस अकाउंट को वेरीफाई करने के बाद उसके अंदर सारे के सारे बेनिफिट्स एप्लीकेबल हों। तो आप ये वीडियो अगर देख रहे हो, अगर आपका प्रोग्राम है कि आगे चल के आपको इस चीज़ का फ़ायदा उठाना है तो आप इंस्टेंटली नीचे लिंक से जाके साइन अप करके छोड़ सकते हो, क्योंकि तीन से चार दिन तक वेरीफाई हो जाएगा और फाइनली सेल्स पीरियड में आपका अकाउंट बिल्कुल रेडी हो जाएगा आपके सारे बेनिफिट्स को लेने के लिए। तो अब सीधा चलता हूँ मैं आपके amazon के अकाउंट में। बेसिकली जो नॉर्मल amazon का अकाउंट होता है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि इस तरीके का दिखता है, राइट। लेकिन जब आप amazon को साइन इन करोगे अपने बिजनेस वाली आईडी पासवर्ड से जो अभी हमने क्रिएट करी, तो आपको बिल्कुल ही डिफरेंट पैनल देखने को मिलेगा। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ। जैसे कि आप स्क्रीन पे अब देख पा रहे हो तो यहाँ पे ऊपर amazon हटके बिजनेस लिख के आ जाता है और नीचे की सारी चीज़ें काफ़ी हद तक सिमिलर ही रहती हैं, लेकिन डिफरेंस कहाँ पे आ जाता है हर आइटम के प्राइस में। सपोज करो ये मैकबुक है एट्टी फोर थाउजेंड का लिस्टेड है, मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ तो यहाँ पे आपको क्या दिखाएगा, Basically यहाँ पे आपको दो प्राइस दिखाता है। पहला प्राइस दिखा रहा है seventy one thousand one hundred seventy seven point ninety seven excluding GST, और जो प्राइस है eighty three thousand nine ninety inclusive of GST. तो यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि हमको जीएसटी पे ही नहीं करनी है और हमको फाइनली सेवेंटी वन थाउजेंड का अमाउंट पे करना पड़ेगा, लेकिन इसका मतलब ये है कि हमको एटी फोर थाउजेंड का पेमेंट पूरा करना पड़ेगा amazon को। उसके बाद जब आइटम हमारे पास आएगी उसके अंदर जो बिल निकलेगा उसके अंदर हमारी फर्म का नाम लिखा होगा और Basically जीएसटी का नंबर हमारा टैग्ड होगा, जो नंबर हमने ये अकाउंट के क्रिएशन के टाइम पे प्रोवाइड करा था। अब यहाँ से सारी कहानी शुरू हो जाती है। Basically हमने पूरा पैसा दे दिया आइटम का amazon को, उसके बाद जीएसटी का क्लेम कैसे लें। Basically पैसे हम पूरे देंगे एटी फोर थाउजेंड amazon को, और उसके बाद सीन क्या होगा कि यहाँ पे जो हम हर महीने की जो G S T R three B भरते हैं, इसका मतलब हम अपनी गवर्नमेंट को जीएसटी की सारी डिटेल्स बताते हैं कि हमने कितनी परचेजिंग करी, कितनी सेलिंग करी, हमारा कितना प्रॉफिट हुआ, उस हिसाब से गवर्नमेंट हमसे टैक्स लेगी। Basically उस टैक्स का अगर सपोज करो किसी महीने के एंड में मुझे जो टैक्स की लायबिलिटी आ रही है वो आ रही है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, तो उस ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अंदर से ये वाला जो अमाउंट है ट्वेल्व थाउजेंड कुछ रुपीज़, इस केस में जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा था अभी मैकबुक वाला, तो ये वाला अमाउंट उस वाले अमाउंट में से लेस हो जाएगा और Basically आप इसको समझ सकते हो कि आपका एक discount बन गया। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली आपको ये बारह तेरह हज़ार रुपये गवर्नमेंट को देने ही पड़ते, लेकिन जब आपने अपना टैक्स फाइल करा तो आपको ये ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ कम देने पड़े, एक तरीके से ये आपका discount हो गया। तो ये पूरा सीन है। Basically किसी भी एक फर्म के अंदर जब वो रन करती है या जितना भी सारा बिजनेस के ऑपरेशंस होते हैं उसको रनिंग करने के लिए अगर हम कोई चीज़ें खरीदते हैं, एसेट्स खरीदते हैं, सपोज करो जैसे हमने लैपटॉप खरीद लिया या फिर आप कह लो फर्नीचर खरीदा या फिर आप कह लो कुछ भी जो फर्म में वर्किंग में काम में आ रही है, जैसे कि एसी खरीद लिया, इस तरीके की चीज़ें अगर हम अपनी फर्म की रनिंग के लिए लेते हैं तो ऐसे में वो चीज़ों का क्लेम हम इनपुट क्रेडिट जिसको हम बोलते हैं वो ले सकते हैं। मैंने भी अपना मैकबुक जो है वो इसी केस में लिया था, इसी तरीके से लिया था कि भाई हाफ टाइम मेरा ऑफिस पे यूज़ हो जाएगा जो अकाउंटिंग या फिर अदर कामों के लिए, और बाकी का जो है काम वो मेरा यूट्यूब के लिए काम में आ जाएगा। लेकिन वो अलग बात है कि अब जब मैंने वो अपना एसेट बेच दिया किसी और को, तो ऐसे में मैं उसकी जीएसटी का क्लेम नहीं ले सकता और मुझे वो पूरा पैसा गवर्नमेंट को पे करना ही पड़ेगा। इसके साथ में एक ये भी क्लॉज होता है कि अगर आप पाँच साल से पहले अपनी ए, ए, किसी ऐसे एसेट को बेच देते हो जिस पे आपने जीएसटी का इनवॉइस लिया हुआ है और आप उसका क्लेम कर रहे हो, तो Basically आपको उसका प्रो राटा बेसिस के ऊपर आपको जीएसटी भरना पड़ता है, आपको फुल क्लेम नहीं मिलता है। सपोज करो बीस हज़ार की जीएसटी है और आपने तीन साल के अंदर अपनी वो आइटम बेच दी, तो बीस हज़ार डिवाइड बाय पाँच यानी कि चार हज़ार, तो इसका मतलब तीन साल आपने यूज़ किया तो फोर थाउजेंड इंटू थ्री बारह हज़ार का आप क्लेम ले पाओगे, बीस हज़ार का पूरा नहीं ले पाओगे। तो ये पूरा सीन है flipkart के ऊपर भी।
अकाउंट नहीं बनाना पड़ता, वहाँ पे सिर्फ अपना जीएसटी नंबर डालना पड़ता है। किसी किसी प्रोडक्ट पे वहाँ पे अवेलेबल होता है, लेकिन मुझे amazon इस चीज़ में काफ़ी बढ़िया लगता है क्योंकि एक डिफरेंट पैनल खुल के आ जाता है। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पे ये दिखाऊँ, इनके होम पेज पर ही सारे के सारे जो डिस्काउंट्स होते हैं, ये मैं आपको ये बता दूँ Business Account के लिए हमेशा डिफरेंट अकाउंट्स चलते हैं। ऐसा कभी भी नहीं होता कि सेम discount चल रहे हों जो नॉर्मल वाले पैनल के अंदर चल रहे हों। तो Basically आप अगर नॉर्मल पैनल में जाके देखोगे तो आपको नॉर्मल ये कार्ड discount मिल जाएंगे दस परसेंट वाले, लेकिन Business Account में परचेज करने से यहाँ पे आपको दिखा रहा है एक्स्ट्रा फाइव परसेंट कैशबैक जो आपको आपके इस वाले amazon पे बैलेंस के अंदर देखने को मिल जाएगा। साथ में आप इसके अंदर अपनी टीम्स वगैरह को भी ऐड कर सकते हो, अगर आपको कोई ट्रस्टेड बंदा है कोई जो परचेजिंग संभालता है या इस तरीके का कुछ, तो आप Basically यहाँ पे कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे बल्क बाइंग भी अगर आप करना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे पॉसिबल है। तो ये सारे बेनिफिट्स निकल के आते हैं amazon के Business Account के। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हों, मैं समझा पाया हूँ कि मैंने कैसे उसको discount के तरीके से ट्रीट किया। और अब फाइनली जो मैं दूसरी मशीन लूँगा, लैपटॉप जो भी लूँगा, उसकी जीएसटी मैं क्लेम करूँगा। तो, तो यही कुछ था आज की इस वीडियो में। I hope मैं आपको ढंग से पूरा बता पाया हूँ, समझा पाया हूँ कि कैसे यहाँ पे सारी चीज़ें काम कर रही हैं। वीडियो पसंद आई हो, थोड़ी सी वैल्यू मिली हो तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबा देना। और साथ में अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो नीचे amazon का एक एफिलिएट लिंक वहाँ पे अवेलेबल मैं कर दे रहा हूँ। तो अगर आप amazon से कुछ भी खरीदते हो, भले आप ये Business Account बनाने के बाद भी अगर आप कुछ बिजनेस परचेज करते हो, तो अगर आप उस लिंक को यूज़ कर लोगे तो ये चैनल पर थोड़ी सी ग्रोथ में आपका एक सपोर्ट का टोकन आ जाएगा। कहने का मतलब सिंपल है, एफिलिएट लिंक है, थोड़ी सी मुझे कमीशन मिलेगी, आपके लिए प्राइस एग्जैक्टली सेम रहेगा, लेकिन इस चैनल को बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता है आगे चलते रहने के लिए। मेरा नाम है चंदन, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay sarcastic, see ya.